हेलो क्यूटीज़, आज हम बात करने वाले हैं mygirlfriendisanalien के एपिसोड 15 की। एपिसोड स्टार्ट होता है जियांगशी और xiaoqi एक साथ टहल रहे थे। तो जियांगशी उससे कहता है कि आज तो हमने कितनी मस्ती की, तुमने कितने सारे स्वीट्स खाए, फिर भी तुम आज थोड़ी अजीब सी लग रही हो, तुम अब भी खुश नहीं हो ना? xiaoqi कहती है नहीं और तो सब बहुत अच्छा रहा, हमने फ़ोटो वोटो क्लिक किए, बस वो जो फ़ोटो शूट हुआ था वही थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, उसके अलावा तो कुछ नहीं, बहुत अच्छा है। फिर वो स्टार्स की तरफ देख के कहने लगती है कि कोई मुझे घर ले चलो, कोई मुझे घर ले चलो। फिर वो जियांगशी को देख के कहती है कि मैं थोड़ी ऐसी अजीब सी हूँ। जियांगशी सोचता है कि मैं तुम्हें ज़रूर लेके चलूँगा घर पे। जियांगशी अपने घर पे आता है और अपने रोबोट कैंडी से पूछता है क्या मुझे xiaoqi को अपने प्लेनेट पे ले जाना चाहिए, क्योंकि वो यहाँ पे बिल्कुल भी खुश नहीं है। उसकी रोबोट कैंडी कहती है कि मुझे तो इमोशंस कुछ पता नहीं है क्योंकि मैं पूरी एक मशीन ही हूँ और आपको भी इमोशन से कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, वरना आप हमारे प्लेनेट के लीडर कैसे बनेंगे। अभी कैंडी उसको हेड चीफ से कनेक्ट करा देती है। हेड चीफ उसको डांट रहा होता है कि इतने दिन हो गए हो तुम यहाँ पे कर क्या रहे हो। जियांगशी कहता है कि मैं यहाँ पे नंबर 7 को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ और उसका हेड चीफ उसको डांट रहा था कि इतने दिन हो गए हैं ना तुमसे हार्मोन कलेक्ट हो रहे हैं, और वो कह देता है कि अपना प्रॉमिस याद रखना वरना तुम नेक्स्ट लीडर नहीं बन पाओगे। दूसरी साइड दिखाते हैं xiaoqi xiaobu को बताती है कि feng leng मैंगफी को डेट कर रहा है, इस वजह से हमारा मिशन फेल हो गया, अब मैं feng leng के आसपास नहीं जा सकती हूँ। xiaobu कहती है कि कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, कुछ दिनों बाद हमारे प्लेनेट वाले किसी ना किसी को भेज ही देंगे जब उनको पता चलेगा कि हम प्रॉब्लम में हैं, और वैसे भी तुमने कुछ थोड़े हार्मोन्स तो कलेक्ट कर ही लिए हैं, उन्हीं को हम पकड़ा देंगे तो हमारा काम चल जाएगा। फिर xiaobu देखती है कि xiaoqi थोड़ा अजीब से बिहेव कर रही है, तो उसको चेक करती है तो पता चलता है कि xiaoqi जेलसी फील कर रही है। xiaoqi सोच रही थी कि कैसे feng leng और मैंगफी गुटर गुटर कर रहे होंगे। दूसरी साइड दिखाते हैं feng leng को वो पेन ड्राइव मिल गई थी और जब वो अपने लैपटॉप से उसको कनेक्ट करके देखता है तो उसमें एक बिजनेस प्रपोजल था जो उसको काफ़ी अच्छा लगता है, वो काफ़ी इंप्रेस हो जाता है। ऑफिस में feng leng असिस्टेंट हैन से xiaoqi को कांटेक्ट करने के लिए कहता है। असिस्टेंट हैन कहता है कि बॉस आप भूल गए क्या, xiaoqi की तो नौकरी छोड़ के चली गई थी ना। बट feng leng उसकी तरफ देखता है और असिस्टेंट हैन समझ जाता है कि टाइम आ चुका है कि xiaoqi वापस आए। असिस्टेंट हैन xiaoqi के पास पहुंच जाता है और xiaoqi उससे कह रही होती है कि मैं कंपनी में क्यों वापस जाऊं, मैंने तो नौकरी छोड़ दी है ना, मुझे नहीं जाना है। असिस्टेंट हैन उसको समझाता है कि ये तो सिर्फ बहाना है, बॉस आपको वापस चाहते हैं इसीलिए तो उन्होंने ये बुलाया है आपको। xiaoqi सोच रही थी कि उसको मेरा बिजनेस प्रपोजल कहाँ से मिला होगा, उसने तो देखा भी नहीं था और मेरी पेन ड्राइव तो खो गई थी। हैन उससे कहता है कि बॉस उसको ढूंढने गए थे और बड़ी मुश्किल से वो मिली, बॉस बहुत ही ज़्यादा परेशान थे, तो प्लीज़ आप वापस चलो। पर xiaoqi कहती है मैं वापस क्यों जाऊँ, फिर से वो मुझे बुली करेगा। feng leng ऑफिस में खुश था कि xiaoqi अब वापस आ जाएगी, बट असिस्टेंट हैन बताता है कि xiaoqi ने वापस आने से मना कर दिया और वो अपनी पेन ड्राइव भी वापस मांग रही है और उसको अपना बिजनेस प्रपोजल भी वापस चाहिए, और क्योंकि पेन ड्राइव काफ़ी महंगी है इसलिए आप उसको वापस कर दो। तो असिस्टेंट हैन feng leng से कहता है बॉस अगर आप xiaoqi से मिलना चाहते हो तो कुछ ऑर्डर कर दो, फिर वो डिलीवरी पर्सन के रूप में आएगी और आपको दे देगी, तो आप उससे मिल लोगे, जिससे feng leng खुश हो जाता है। फिर असिस्टेंट हैन की हेल्प से ऑर्डर कर देता है। xiaobu को जब पता चलता है कि ऑर्डर feng leng की तरफ से आया है तो xiaoqi कहती है कि ये क्या कर रहा है आजकल, पहले मुझे बिजनेस प्रपोजल के लिए बुला रहा था और अब ऑर्डर कर रहा है। ऑफिस में feng leng रिसेप्शन पे वेट कर रहा था xiaoqi के लिए कि वो कितनी देर में आएगी, कितनी देर हो गई है, आ क्यों नहीं रही है। और तभी वहाँ पे आ जाती है xiaobu. xiaobu कहती है कि आज मैं फ्री थी इसलिए डिलीवरी के लिए मैं आ गई और आगे से आप जितना भी ऑर्डर करोगे उसकी डिलीवरी के लिए भी मैं ही आऊँगी। और फिर feng leng को चिढ़ा के वहाँ से चली जाती है। फिर feng leng देखता है कि असिस्टेंट हैन को कुछ ज़्यादा ही मज़े आ रहे हैं, तो वो कह देता है जितना ऑर्डर मैंने किया है सारा फूड फिनिश कर देना और कुछ भी बचना नहीं चाहिए। फिर feng leng फैंगली को काफ़ी सारी मनी सेंड कर देता है। तो फैंगली कहता है भाई तूने आज इतना सब कुछ पैसा क्यों भेज दिया मेरे पास। feng leng कहता है कि तुम्हें बहुत सारे खर्चों की ज़रूरत पड़ती होगी इसलिए ये पैसा काम आएगा, और फिर तुम्हारी गर्लफ्रेंड भी तो है, उसके लिए भी तो पैसों की ज़रूरत पड़ती है। फैंगली कहता है कि भाई आजकल मैं बहुत अच्छी तरीके से अपने स्टूडियो में पेंटिंग कर रहा हूँ। feng leng कहता है मैंने इतना सारा पैसा भेजा है, तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, बाहर जाओ। और पेंटर को क्या चाहिए होता है, एक आर्टिस्ट को कुछ इंस्पिरेशन चाहिए होती है ना, अपनी गर्लफ्रेंड के साथ घूमो, कुछ इंस्पिरेशन लो। फिर से मिस चाय के रेस्टोरेंट में एक और ऑर्डर आ जाता है और मिस चाय बताती हैं कि xiaobu को तो मैंने डेट पे भेज दिया है, ये यंग लोग कितने ज़्यादा रोमांटिक होते हैं। फिर वो देखती हैं कि ये ऑर्डर आया हुआ है तो वो कह देती हैं कि आज का हमारा सेल्स टारगेट तो पूरा हो गया है, तो अब हम आगे कुछ किसी को डिलीवर नहीं करेंगे। और जब वहाँ से xiaoqi चली जाती है तो मैं चाय खुश हो रही थी कि मुझे पता है मैं मैं इन आदमियों को अच्छे से जानती हूँ, अब वो खुद यहाँ पे चल के आएगा। फिर feng leng वहाँ पे आई जाता है तो मैं चाय उससे कहती है तुम बड़े इंसिंसियर हो, फ्लावर्स भी नहीं लाए xiaoqi के लिए। वैसे तो तुम हमारी शॉप में आ सकते हो, मगर मैं xiaoqi की फ्रेंड हूँ तो इसलिए मैं तुमसे ये पूछना चाहती हूँ कि तुम xiaoqi को उसके घर से कैसे निकाल सकते हो, उसकी जॉब से कैसे निकाल सकते हो। feng leng कहता है कि उसने मुझसे झूठ बोला था। मैं चाय कहती हूँ तुम्हें पता है ना xiaoqi किस टाइप की लड़की है, अगर उसने कुछ झूठ बोला है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न रहा होगा, और तुम लोग इतने दिनों से साथ थे, तुम दोनों में बेसिक ट्रस्ट भी नहीं है क्या। और वो feng leng को काफ़ी सुनाई जा रही थी, इतने वहाँ पे जैंग आ जाता है तो feng leng जैंग को वहाँ से छोड़ के चला जाता है। मैं चाय डॉक्टर जैंग को काफ़ी कुछ सुना रही होती है कि लास्ट टाइम तुमने मेरी इतनी ज़्यादा इंसल्ट की थी और फिर से इसीलिए आए हो क्या यहाँ पे, बहुत सुनाती रहती हैं सुनाती रहती हैं। डॉक्टर जैंग बीच में कुछ बोलने वाले थे पर बोल ही नहीं पाते हैं। फिर वो कहते हैं कि लास्ट में कि मैं आपसे सॉरी बोलने आया था और सॉरी के लिए मैं आपको एक डिनर पे लेके चलता हूँ जहाँ पे आप जाना चाहती थी। और फिर मिस चाय खुश हो जाती हैं। दूसरी साइड दिखाते हैं feng leng xiaoqi से कह रहा होता है कि तुमने हमारी कंपनी में इतने दिनों तक काम किया और तुमने फिर भी कुछ इम्प्रूव नहीं किया, और उसके प्रपोजल की हज़ार कमियां निकाल देता है। xiaoqi कहती है तो इतने अच्छे से चेक करने की ज़रूरत क्या आती। feng leng कहता है मैं तुम्हारा बॉस हूँ, अपने एम्प्लॉयज़ की गलतियाँ ठीक करना मेरा ही तो काम है। फिर वो उसके पास आ रहा था तो xiaoqi मना करती है दूर रहो मुझसे, अब तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, ठीक है, और वरना फिर से वो मुझे परेशान करने के लिए आ जाएगी। feng leng कहता है कि वो मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, हम सिर्फ वर्क पार्टनर्स हैं। इसे सुन के xiaoqi भी थोड़ी सी खुश हो जाती है, बट फिर वो अपने आप को कंट्रोल करती है और वहाँ से चली जाती है। दूसरी साइड दिखाते हैं फैंगली xiaobu को लेके एक साइंस म्यूज़ियम में जाता है और वहाँ पे वो इंस्पिरेशन के नाम पे xiaobu के फ़ोटो निकालता रहता है। फिर वहाँ पे एक कपल बात कर रहे थे कि कोई इंसान किसी रोबोट से कैसे प्यार कर सकता है, रोबोट तो सिर्फ एक मशीन ही होती है।
मगर xiaobu उनसे लड़ती है तो वो लोग कहते हैं कि फिर भी कोई रोबोट से कैसे प्यार कर सकता है, उसके पास तो दिल ही नहीं है, और ऐसे किसी के साथ प्यार करना तो सिर्फ धोखा ही है। इसे सुन के xiaobu काफ़ी अपसेट हो जाती है। तो फैंगली उसको कहता है कि मुझे तो लगता है किसी रोबोट को डेट करना काफ़ी कूल होगा, वैसे ही बहुत सारे इंसान होते हैं जिनके पास दिल होते हैं फिर भी बहुत ज़्यादा क्रूएल होते हैं, और एक रोबोट ऐसा अच्छा रहेगा ना जिसके पास दिल नहीं है बट फिर भी बहुत ज़्यादा सिंसियर है, जिसे सुन के xiaobu खुश हो जाती है। फिर जैसे ही फैंगली उसके सिर को टच करने वाला था, xiaobu मना कर देती है, तो फैंगली खुद नीचे बैठ जाता है और xiaobu से अपना सिर टच कराने लगता है, जिससे xiaobu काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। फिर दूसरी साइड दिखाते हैं डॉक्टर जैंग feng leng से कह रहा था कि अब तो तुम xiaoqi के लिए इनसिक्योर भी फील करने लगे हो, उससे बात करो। Fang leng कहता है कि वो मुझसे बात ही नहीं कर रही, अवॉइड कर रही है मुझे। डॉक्टर जैंग कहते हैं कि ये सोचो ना कि लड़ाई का रीज़न क्या था। Fang leng सोचता है कि वो मुझे छोड़ के इसलिए गई थी क्योंकि वो मुझसे झूठ बोल रही थी और मैं उससे गुस्सा हो गया था तो वो चली गई थी। तो वो सोचता है अगर मैं उसे अब माफ़ कर दूंगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, वो फिर से वापस आ जाएगी। तो वो xiaoqi को यही भेजता रहता है कि चलो अब मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया है। फिर वो ऑर्डर भी इसी नाम से करता है। और फिर xiaobu भी यही आके बताती है कि Fang leng ने फैंगली को एक मैसेज दिया है कि जो मैं तुमसे कह दूँ कि Fang leng ने तुम्हें माफ़ कर दिया है, जिससे xiaoqi और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। डॉक्टर जैंग Fang leng को समझाते हैं कि वो तुम्हें छोड़ के इसलिए गई थी क्योंकि तुम उस पर गुस्सा हो गए थे, तुम उसकी बात ही नहीं सुन रहे थे। यहाँ पे तुम्हें xiaoqi को माफ़ नहीं करना है बल्कि तुम्हें उससे माफ़ी मांगनी है। Fang leng xiaoqi के लिए एक ब्लैक कार्ड भेजता है बट xiaoqi उसे वापस करा देती है। तो असिस्टेंट हैन Fang leng को समझाता है कि बॉस अभी उसको ये ब्लैक कार्ड वगैरह की ज़रूरत नहीं है, अभी तो वो लोग उनके पास एक घर भी नहीं है, वो कॉफ़ी शॉप में ही रह रहे हैं। तो Fang leng कहता है तो जल्दी से उन्हें कह दो ना वो अपने ही घर में शिफ्ट हो जाएँ। फिर Fang leng अपने घर में काफ़ी सारी तैयारी कर लेता है, डिनर प्रिपेयर करके रखता है xiaoqi के लिए। और जैसे ही वो देखता है कि मिस चाय वगैरह आ गई हैं तो मिस चाय उसको बताती है कि xiaoqi तो आई नहीं, वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है ना और वो आई नहीं रही थी और पता नहीं उसने कुछ खाया होगा या नहीं खाया होगा, उससे तो कुकिंग आती भी नहीं है। जिसे सुन के Fang leng अपना सारा डिनर वगैरह पैक करता है और रेस्टोरेंट में पहुंच जाता है। पर जब वहाँ पे पहुंचता है तो वो देखता है कि xiaoqi तो जियांगशी के साथ डिनर कर रही है और चिकन खा रही है, और जबकि Fang leng ने उससे कहा था कि आज के बाद मेरे अलावा किसी और के खरीदे हुए चिकन मत खाना, और फिर वहाँ से वो खाना रख के चला जाता है। xiaoqi जियांगशी को बता रही होती है कि मैंगफी तो Fang leng की गर्लफ्रेंड भी नहीं है और इसे सुन के मुझे बड़ी खुशी मिल रही है। तो जियांगशी पूछता है कि क्या तुम अब भी जाना चाहती हो अपने घर वापस? xiaoqi कहती है कि नहीं, अब घर जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ का खाना भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। फिर दिखाते हैं Fang leng xiaoqi को खुश करने के लिए कुछ चीज़ें ढूंढने की कोशिश करता है। काफ़ी सर्चिंग के बाद उसको पता चलता है कि मैं xiaoqi को उससे इम्प्रेस कर सकता हूँ जो उसको सबसे ज़्यादा पसंद है। और फिर उसको याद आता है कि xiaoqi को तो मेरी बॉडी और मेरे हार्मोन सबसे ज़्यादा पसंद है, मेरा सेंट सबसे ज़्यादा पसंद है। तो नेक्स्ट डे मॉर्निंग में एक्सरसाइज के बहाने वो xiaoqi के रेस्टोरेंट के बाहर पहुंच जाता है और फिर वहाँ पे अपनी बॉडी फ्लेक्स करने लगता है। फिर अपना अपर भी उतार देता है और बार बार xiaoqi के आसपास जाके उसको अपनी बॉडी दिखा रहा था। xiaoqi भी उससे थोड़ी इफ़ेक्ट हो रही थी, वो अपनी नाक बंद कर लेती है बट उसके हार्मोन्स उसको परेशान किए जा रहे थे। फिर feng leng उसके और ज़्यादा करीब आ जाता है, xiaoqi दूर जाने जा रही थी बट फिर भी वो एक बार को दिल भर के स्मेल कर ही लेती है, उसके हार्मोन्स उसकी बॉडी देखने लगती है। फिर वो वहाँ से चली जाती है, उसको देख के feng leng को थोड़ी शांति मिलती है कि चलो मैं इसको इम्प्रेस कर सकता हूँ। फिर दिखाते हैं मिस चाय xiaoqi से पूछती हैं कि वैसे feng leng ने इतना कुछ किया है, वो तुम्हें वापस से बुलाना चाहता है, तुमने क्या सोचा है? xiaoqi कहती है कि भले से वो इतना कुछ कर रहा है बट उसने एक बार भी मुझसे सॉरी नहीं बोला है अभी तक, तो मैं क्यों जाऊँ उसके पास। मैं चाहे उसको समझाती है कि ये जो लड़के होते हैं ना, इनको आई लव यू कहने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है बट I am sorry कहने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है, इनकी ईगो सामने आ जाती है, ये कह ही नहीं पाते। वो उससे पूछती है कि क्या आज रात को भी तुम यहीं पर रुकने वाली हो? xiaoqi कहती है कि अभी मैंने कुछ सोचा नहीं। दूसरी तरफ दिखाते हैं feng leng डॉक्टर जैंग से कह रहा होता है कि मैंने उसके लिए इतना कुछ कर दिया, अभी वो मुझे माफ़ नहीं कर रही है। डॉक्टर जैंग कहते हैं प्रॉब्लम तुम्हारे एफर्ट्स में नहीं है, प्रॉब्लम तुम्हारे एटीट्यूड में है, इसीलिए वो पास नहीं आ रही है। फिर feng leng मिस चाय को फ़ोन करता है तो उनसे पता चलता है कि xiaoqi कहीं ऐसी रात में घूमने निकल गई है। feng leng xiaoqi को ढूंढता है और उससे कह देता है I am sorry, मैंने तुम्हें कंपनी से निकाल दिया, तुम्हारे घर से निकलवा दिया, मैंने कुछ ज़्यादा ही कर दिया था, मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, मैं तुम्हें सिर्फ खुश करना चाहता था बट मेरी प्राइड बीच बीच में आ गई और प्लीज़ I am sorry. xiaoqi कहती है जिस पर्सन से तुम नफरत करते हो उसे सॉरी कहने की ज़रूरत नहीं है। feng leng कहता है वो तो मैंने ऐसे गुस्से में कह दिया था, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहना चाहता था। xiaoqi कहती है तुम्हारे कहने से फ़र्क क्या पड़ता है, एक डिपार्टमेंट जो तुमने इतनी मुश्किल से ऑब्टेन किया था और मेरी वजह से तुमने एकदम से उसको छोड़ दिया, मुझे इस बात का सबसे ज़्यादा बुरा लगा। तुम मुझसे गुस्सा आते तो थे बट वो डिपार्टमेंट तो नहीं रुकना चाहिए था ना। फिर feng leng उसकी मासूमियत को देख के उसको एकदम से ही किस कर देता है कि ये अब भी अपने बारे में नहीं सोच रही, मेरे बारे में इतना सोच रही है। फिर वो हार्मोन्स निकल के रिंग में स्टोर होने लगते हैं। उसके बाद xiaoqi पूछती है कि ये किस क्यों किया मुझे। feng leng कहता है ये किस इस बात की खुशी में था कि फिर से डिपार्टमेंट शुरू होने वाला है। और फिर ये भी कह देता है कि तुम्हारे अलावा ये काम और कोई नहीं कर सकता। और फिर xiaoqi भी खुश हो जाती है और feng leng कह देता है कल से काम पे आ जाना, और दोनों खुशी खुशी वहाँ से चलते रहते हैं। और फिर feng leng xiaoqi के कहने पे उसके शू लेसेस भी टाई करता है और यहीं पे ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.